नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jagannath महतो के बेटे को उपचुनाव से पहले मंत्री बना सकते हैं cm Hemant. राजनीति में प्रयोग का सिलसिला चलता रहता है। राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी अपने फैसलों से राजनीति विरोधियों को अक्सर चौंकाते हैं। बता दें, चुनाव जीतने के पहले ही मंत्री बनाने का प्रयोग भी इसमें शुमार है। मधुपुर विधानसभा उपचुनाव से पूर्व उन्होंने उस वक्त सबको हैरत में डाल दिया था जब तत्कालीन मंत्री हाजी हुसैन अंसारी के निधन के बाद उन्होंने उनके पुत्र हफीजुल हसन अंसारी को मंत्री बनाया। हफीजुल उस वक्त विधानसभा के सदस्य नहीं थे। बाद में विधानसभा उपचुनाव में हेमंत सोरेन ने उन्होंने अपने दल झारखंड मुक्ति मोर्चा से प्रत्याशी बनाया और जीत भी दिलाया। बता दें, आरंभ में उनके इस प्रयोग को शंका की दृष्टि से देखा जा रहा था, लेकिन वे सही साबित हुए। अब एक बार फिर यही फार्मूला गिरिडीह के डुमरी विधानसभा क्षेत्र में आजमाने की तैयारी चल रही है। उल्लेखनीय है कि मंत्री Jagannath महतो के निधन के बाद यह सीट रिक्त है। राजनीति गलियारे में इस बात की सुगबुगाहट है कि हेमंत सोरेन उनके पुत्र अखिलेश कुमार उर्फ राजू महतो को उत्तराधिकारी बनाना चाहते हैं। झारखंड में ठनका गिरने से छह बच्चों की मौत। साहेबगंज और पाकुड़ में रविवार को वज्रपात से छह बच्चों की मौत हो गई, जबकि दो बच्चे और एक व्यक्ति गंभीर रूप से झुलस गए। इधर मौसम विज्ञान केंद्र ने एक से तीन मई तक राज्य के अलग अलग हिस्सों में गर्जन और वज्रपात की चेतावनी दी है। इस दौरान हवा की गति 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। मौसम विज्ञान केंद्र ने एक मई के लिए चेतावनी और ऑरेंज अलर्ट किया है, जबकि दो और तीन मई के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं तीन मई के बाद गर्मी बढ़ सकती है। इस दौरान बादल छाए रहेंगे। बता दें, साहेबगंज में ठनका गिरने की घटना राधानगर थाना क्षेत्र के पश्चिमी उधवा के बाबू टोला आम बागानी में हुई। इस घटना में चार बच्चे की मौत हो गई है। पीएम मोदी की मन की बात से झारखंड के 11 लाख हुए रूबरू। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मन की बात कार्यक्रम के सौवें एपिसोड को लेकर झारखंड के भाजपा नेता और कार्यकर्ताओं में भी गजब का उत्साह देखा गया। प्रदेश भारतीय जनता पार्टी ने इस ऐतिहासिक और प्रसिद्ध संवाद कार्यक्रम को जन जन तक पहुंचाने के लिए योजनाबद्ध तरीके से तैयारी की थी। पार्टी ने सभी विधानसभा क्षेत्र में सौ स्थान चिन्हित किए थे। इसके अलावा समाज के विभिन्न समूहों के बीच भी प्रमुख नेतागण की उपस्थिति में कार्यक्रम को सुनने की व्यवस्था सुनिश्चित की गई थी। बता दें, भाजपा एवं सामाजिक तथा धार्मिक संगठनों के सामूहिक प्रयासों से राज्य में 9000 से ज़्यादा स्थानों पर लगभग 11 लाख लोग मन की बात कार्यक्रम के प्रत्यक्ष श्रोता बने।
उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान नियोजन नीति पर गरजे Sudesh Mahato. All Jharkhand student union party के सुप्रीमो सुदेश महतो ने झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार पर जमकर हमला बोला। रविवार को राजधानी रांची के मोराबादी स्थित बापू वाटिका से हरमू मैदान तक न्याय मार्च निकालने के बाद उन्होंने उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान, स्थानीय नीति, अन्य पिछड़ा वर्ग आरक्षण समेत अन्य ज्वलंत मुद्दों पर सरकार को खूब खरी खोटी सुनाई। उन्होंने कहा है कि अब वह जनता को जगाएँगे। रविवार को रांची स्थित हरमू मैदान में अपने समर्थकों को संबोधित करते हुए सुदेश महतो ने कहा है कि सरकार को उठाने का वक्त खत्म हुआ, अब जनता को जगाने का वक्त आ गया है। उन्होंने कहा है कि जगाने का काम शुरू में होता है, रात के एक या दो बजे लोगों को जगाया जाता है, भोर के चार बजे उठने का वक्त होता है। सुदेश महतो ने कहा है कि हेमंत सोरेन की सरकार ने कहा था कि वह उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान लागू करेंगे, लेकिन गलती से दो हज़ार तेईस का खतियान लागू कर दिया गया। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने पीएम की मन की बात कार्यक्रम को सुना। झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने पद्म पुरस्कार विजेताओं और कुलपतियों के साथ बैठक कर राजभवन में पीएम मन की बात कार्यक्रम का सौवां संस्करण सुना। कार्यक्रम समापन के बाद राज्यपाल ने पीएम की इस पहल की प्रशंसा की और कार्यक्रम को लेकर लोगों के लिए प्रेरणादायक बताया। बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात कार्यक्रम के सौवें संस्करण को राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने राजभवन में सभी पद्म पुरस्कार विजेताओं और कुलपतियों के साथ बैठकर सुना। मन की बात कार्यक्रम के सौवें संस्करण पर खुशी जताते हुए राज्यपाल ने कहा है कि यह ऐतिहासिक और गौरवान्वित करने वाला पल है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दुनिया की एक प्रभावशाली व्यक्तित्व हैं। उनका जनता से जुड़ने का अद्भुत संचार कौशल और मजबूत नेतृत्व न केवल देशवासियों को बल्कि पूरी दुनिया के लोगों को आकर्षित करता है। राज्यपाल ने कहा है कि पीएम मोदी के प्रेरक व्यक्तित्व और कार्यों के कारण देश की नई पीढ़ी उन्हें अपना आदर्श मानती है। कम उम्र में हार्ट अटैक व आंखें में चश्मे पर नियंत्रण जरूरी। Jharkhand association of physician seminar के दूसरे दिन बिष्टुपुर स्थित होटल में डॉक्टरों ने कम उम्र में heart attack, blood pressure, hypertension, मधुमेह, आंखों पर चश्मा, हड्डी की कमजोरी और मानसिक बीमारियों पर चिंता जताई। उन्होंने कहा है कि एक प्रारूप तैयार कर एसोसिएशन के माध्यम से प्रधानमंत्री व विभिन्न राज्यों के मुख्यमंत्रियों को दी जाएगी ताकि जीवन पर व्यापक असर डाल रही बीमारियों पर नियंत्रण के लिए सकारात्मक पहल हो। विशेषज्ञों ने कहा है कि बदलती जीवन शैली से फैल रही बीमारी भले ही छोटी हो, लेकिन हम जिंदगी से खेल रहे हैं, इसके प्रति जागरूकता जरूरी है। ध्यान नहीं देने से एक दिन यह किडनी, आँख, ब्रेन, हार्ट व लंग्स पर असर डालेगा। सेमिनार का उद्घाटन डॉक्टर कमलेश तिवारी ने किया है।
आर्मी के जवान को लगी इंसास से गोली। बुट्टी मोड़ हनुमान नगर के समीप स्थित आर्मी कैंप में 44 फील्ड रेजिमेंट के जवान विघ्नेश 22 वर्षीय को ठुंडी में गोली लग गई। गोली जवान के सिर को छेदते हुए पार कर गई। गंभीर स्थिति में उन्हें कोकर स्थित सैमफोर्ड अस्पताल में भर्ती कराया गया। बता दें, आईसीयू में उनका इलाज चल रहा है। स्थिति काफ़ी गंभीर बताई जा रही है। घटना के संबंध में बताया जाता है कि शनिवार की सुबह 10 बजे के करीब आर्मी कैंप में बच्चों को स्कूल ले जाने वाले ट्रक नुमा वाहन में आर्मी जवान खून से लथपथ स्थिति में पाया गया। उसे दूसरे जवान ने देखा और अपने अन्य साथियों को सूचित किया। पीएम मोदी ने की dumka के संजय कच्छप के कार्यों की चर्चा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात कार्यक्रम के सौवें एपिसोड में झारखंड के लाइब्रेरियन संजय कच्छप की चर्चा की है। संजय कच्छप के कार्यों की प्रशंसा प्रधानमंत्री मोदी संतानवे एपिसोड में भी कर चुके हैं। बता दें, संजय कच्छप झारखंड प्रशासनिक सेवा के अधिकारी हैं और dumka में कृषि उत्पादन बाजार समिति के पणन सचिव के तौर पर सेवा दे चुके हैं। झारखंड से मन के बात के नेशनल कॉन्क्लेव में उन्हें आमंत्रित किया गया था। रविवार को सौवें एपिसोड के लाइव स्क्रीनिंग के दौरान संजय कच्छप झारखंड राजभवन में मौजूद रहे। पीएम के मन की बात के बाद अपने संबोधन में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने भी संजय कच्छप के कार्यों की प्रशंसा की, जबकि संजय कच्छप ने भी अपने विचारों को रखते हुए कम्युनिटी लाइब्रेरी की आवश्यकता पर जोर दिया। कोरोना को लेकर लोगों में नहीं दिख रही है सजगता। राजधानी Ranchi सहित पूरे राज्य में संक्रमण का दौर बढ़ता जा रहा है। इसके बावजूद भी एहतियात बरतते लोग नजर नहीं आ रहे। भीड़ भाड़ वाले इलाके में लोग बिना मास्क के घूम रहे हैं। सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन में लापरवाही बरतते नजर आ रहे हैं। बता दें, Ranchi के विभिन्न इलाकों में पड़ताल की गई, जिसमें देखा गया कि अभी भी कोरोना संक्रमण को लेकर गंभीर नजर नहीं आ रहे हैं, बिना मास्क के बेखौफ घूम रहे हैं। सऊदी अरब सरकार का विरोध। सौ वर्ष पहले सऊदी अरब के सबसे बड़े कब्रिस्तान में मोहम्मद पैगंबर साहब, उनके परिवार और साथी के मजार पर हुई विध्वंसक कार्रवाई के खिलाफ पिछले सौ साल से विश्व भर के शिया समुदाय के लोग सऊदी अरब सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन जताते हैं। विरोध प्रदर्शन इस्लामिक कैलेंडर के अनुसार ईद की आठवीं तारीख को की जाती है। इसी के मद्देनजर रविवार को राजधानी Ranchi में शिया समुदाय के मुसलमानों के एक संगठन ने विरोध प्रदर्शन किया। मौसम विभाग ने झारखंड के नौ जिलों में जारी किया येलो अलर्ट। मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। झारखंड के नौ जिलों में मेघ गर्जन और वज्रपात के साथ बारिश होने की संभावना जताई गई है। इस दौरान मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है कि सुरक्षित स्थानों पर ही रहे। बता दें, आसमान में छिटपुट बादल छाए रहने और कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्जे की बारिश की वजह से झारखंड में मौसम अभी भी सुहाना बना हुआ है।
राज्य भर में अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से नीचे बना हुआ है। इस वजह से झारखंड के लोगों को तपती गर्मी से राहत मिली है। वहीं मौसम केंद्र रांची ने अगले तीन घंटे के लिए झारखंड के नौ जिलों पाकुड़, चतरा, पूर्वी सिंहभूम, गुमला, खूंटी, रांची, सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा और पश्चिमी सिंहभूम के लिए तत्कालीन मौसम चेतावनी जारी किया है। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने केंद्र से कोरोना एसओपी जारी करने का किया आग्रह। झारखंड में कोरोना संक्रमण की रफ्तार इन दिनों तेज है। राज्य के अलग अलग जिलों से बड़ी संख्या में कोरोना के नए संक्रमित मिल रहे हैं। राज्य के 24 में से 19 जिलों में अभी कुल मिलाकर चार सौ छियासी एक्टिव केस हैं। इसके बावजूद सरकारी स्तर पर संक्रमण को रोकने के लिए गंभीर प्रयास होता दिख नहीं रहा है। राज्य में कोरोना संक्रमण की बढ़ती संख्या और केंद्र से अभी तक वैक्सीन नहीं मिलने पर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि अभी स्थिति नियंत्रण में है। जो भी केस कोरोना के मिले हैं वह माइल्ड लक्षण वाले या बिना लक्षण वाले हैं। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि केंद्र स्वास्थ्य मंत्री से उन्होंने आग्रह किया है कि कोरोना संक्रमण की बढ़ती संख्या को रोकने के लिए अगर केंद्र की गाइडलाइन और एसओपी जारी कर दे तो बेहतर रहेगा। National federation cup junior athletics में आशा ने जीता स्वर्ण। 28 से 30 अप्रैल तक तमिलनाडु के तिरुवन्नमलाई शहर में आयोजित इक्कीसवीं राष्ट्रीय फेडरेशन कप जूनियर अंडर 20 एथलेटिक्स चैंपियनशिप में झारखंड की आशा किरण बारला ने 800 मीटर इवेंट में 2.07.51 मिनट के साथ स्वर्ण पदक जीता है। बता दें, गुमला ज़िले की रहने वाली आशा किरण बारला ने शनिवार को हीट में 2.08.38 मिनट का समय लेकर फाइनल में जगह बनाई थी। आशा को खेल विभाग के साथ भाटिया एथलेटिक्स एकेडमी के प्रशिक्षुओं ने बधाई दी है। सरजू राय बोले, राष्ट्रपति शासन लगे। पूर्व मंत्री सह जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरजू राय ने कहा है कि झारखंड में विधि व्यवस्था पूरी तरह फेल हो चुकी है। यहाँ पर धारा तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन लगना चाहिए। उन्होंने कहा है कि राज्य के हर क्षेत्र में खनिज संपदा की लूट हो रही है, खासकर धनबाद, साहेबगंज, हजारीबाग, गिरिडीह, रामगढ़ में कोयला चोरी की जगह अब लूट हो रही है। इतने बड़े पैमाने पर खनिज संपदा की लूट बताते हैं कि राज्य के प्रशासन पर मुख्यमंत्री का नकेल नहीं रह गया। पूर्व मंत्री सरजू राय ने कहा है कि कई जिलों में बालू की लूट हो रही है। लगातार इस तरह के मामलों में शिकायतें सामने आ रही है, बावजूद कोई कार्रवाई नहीं होना दुर्भाग्यपूर्ण है। निजी क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय युवाओं को मिले नौकरी। झारखंड विधानसभा की विशेष समिति की जिला स्तरीय बैठक शनिवार की देर शाम परिसदन भवन में हुई। बैठक में समिति के अध्यक्ष सह शिकारीपाड़ा विधायक नलिन सोरेन व पोडैयाहाट के विधायक सह सदस्य प्रदीप यादव उपस्थित थे। बैठक में समिति के अध्यक्ष व सदस्य ने अधिनियम 2021 और नियमावली 2022 के तहत बताया है कि निजी क्षेत्र व बाहरी स्रोत द्वारा दी गई नौकरियों में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय युवाओं को रोज़गार उपलब्ध कराया जाएगा। झारखंड विधानसभा की विशेष समिति के अध्यक्ष सह शिकारीपाड़ा विधायक नलिन सोरेन ने कहा है कि चालीस हज़ार व उससे कम वेतन पाने वाले युवाओं को हर हाल में निजी कंपनियों में नौकरी उपलब्ध कराना है।
झारखंड में एक मई से सामूहिक अवकाश पर रहेंगे मनरेगा कर्मी। झारखंड मनरेगा कर्मचारी संघ के आह्वान पर प्रखंड के मनरेगा कर्मी भगवान बिरसा मुंडा जन्मभूमि उलिहातू से रांची के राजभवन तक पद यात्रा में शामिल होंगे। पद यात्रा तीन मई को समाप्त होगी। संघ के प्रखंड अध्यक्ष केका गोगराई के अनुसार सेवा अस्थायी करने व वेतन वृद्धि समेत अन्य मांगों के समर्थन में संघ ने भगवान बिरसा मुंडा की जन्मस्थली से राजभवन तक पद यात्रा करने की घोषणा की है। मजदूर दिवस पर मनरेगा कर्मी सामूहिक अवकाश पर रहेंगे। ये तीन मई तक सामूहिक अवकाश पर रहेंगे। इस दौरान एक मई को वे खूंटी के उलिहातू से रांची के राजभवन तक पदयात्रा करेंगे। पुलिस के आने की भनक से भाग निकला एक करोड़ का इनामी नक्सली। पश्चिमी सिंहभूम जिला पुलिस एवं सुरक्षा बलों ने गोइलकेरा मनोहरपुर सीमा क्षेत्र की गम्हरिया पंचायत अंतर्गत अंबिया गांव के जंगल में रविवार को नक्सलियों के खिलाफ सर्च ऑपरेशन चलाया। हालांकि नक्सलियों को पुलिस के आने की भनक लग गई। इस दौरान पहाड़ी पर बनाए गए नक्सलियों के आठ कैंप को ध्वस्त करते हुए इक्कीस चूल्हों को नष्ट किया गया। वहीं अट्ठाईस टेंट, डेटोनेटर, रिसीच और इलेक्ट्रिकल वायर भी बरामद किया गया। मौके पर लगे टेंट को देखकर अंदाजा लगाया जा रहा है कि वहां नक्सलियों के शीर्ष नेता एवं एक करोड़ के इनामी नक्सली मिसिर बेसरा की टीम मौजूद थी। नाबालिग के साथ सामूहिक दुष्कर्म के विरोध में आदिवासी संगठनों की आक्रोश रैली। लोहरदगा के कुडू थाना क्षेत्र के एक गांव में आदिवासी नाबालिग लड़की के साथ दो युवकों द्वारा अगवा कर सामूहिक दुष्कर्म और पीड़िता की हालत नाजुक होने से नाराज आदिवासी संगठनों ने आक्रोश रैली निकाली। राजीव पढ़ा बेल बेजामिन लकड़ा तथा अप बेल बसंत उरांव के नेतृत्व में लोगों ने इस घटना की तीव्र निंदा करते हुए आरोपियों को फांसी की मांग की है। तीन दिन पहले कुड्डू थाना क्षेत्र के एक गांव की लगभग तेरह साल की नाबालिग आदिवासी लड़की शादी समारोह में शामिल होने आई है। इस गांव के दो युवक नसीम खान और मकसूद पवरिया ने नाबालिग का अगवा कर उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म किया था। राज्यपाल ने शिबू सोरेन से की मुलाकात। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने रविवार को राज्यसभा सांसद और झामुमो के वरिष्ठ नेता शिबू सोरेन से मुलाकात की। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने शिबू के आवास पर जाकर उनसे मुलाकात की। राज्यपाल ने ट्वीट कर इस मुलाकात के बारे में जानकारी दी है। बता दें, राधाकृष्णन ने इस मुलाकात को एक शिष्टाचार भेंट बताया। राज्यपाल के शिबू सोरेन के आवास पर आने पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुक्के देकर उनका स्वागत किया। मुलाकात के दौरान राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन, शिबू सोरेन और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन एक साथ बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं।
आदिवासी सेंगल अभियान के कार्यकर्ताओं ने जेएमएम का फूका पुतला। रविवार को आदिवासी सेंगल अभियान के कार्यकर्ताओं ने जामताड़ा शहर के इंदिरा चौक में संथाली भाषा और उसकी लिपि ओलचिकी का विरोध करने वाले ईसाई मिशनरी, जेएमएम के विधायक, सांसद, वंश परंपरागत मांझी व दिसोम मांझी थान समिति का पुतला दहन किया। इस दौरान कार्यकर्ताओं ने झारखंड मुक्ति मोर्चा के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। पुतला दहन कार्यक्रम आदिवासी सेंगल अभियान के जिला अध्यक्ष विशेश्वर मरांडी की अध्यक्षता में किया गया। धन्यवाद।